इस बात का अंदाजा लगाना मुश्किल है कि पहले सिविलाइजेशन आई या कॉन्फिलिक्ट एरे निजी कॉन्फिलिक्ट पहले आई क्योंकि हमें दुश्मिन के लिए सिविलाइजेशन की जुरूरत नहीं इस बेसिक हुमन इमोशन तो क्या हम ये भी कह सकते हैं कि सिविलाइजेशन को तो जनम ही कॉट्फिलिक्ट ने दिया आजा सकता है कैसे वेकि इन सारों को अपने दुश्मरों से लड़ने के लिए क्या चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए फॉज चाहिए यास और फौश को क्या चाहिए? फौश को चाहिए था अनाज तो अनाज हासिल करने के लिए इनसान ने फार्मिंग शुरू की और फार्मिंग वास दे बिगिनिग और अल सिविलाइजेशन इनसान दो जमारे से लड़ता है अपने सिवाइवर के लड़ता है अपने प्रॉग्रस के लिए हमेशे से लड़ता है और यह कोई बुरी बात नहीं वी फाइट बिकास वी आफ टु सवाइव राइट? लेकिन क्या आप लोग यह जानते हैं कि इनसान का सबसे पुराना सबसे जहरीला कॉन्फिक्ट दो मुलकों की दुश्मनी नहीं है दो तैजीबों की बीच की जग भी नहीं है इनफाट इनसान का सबसे पुराना सबसे बेसिक सबसे पॉईस्लिस और सबसे टॉक्सिक कॉन्फिक्ट है मिया और बीवी की बीच की लड़ाएं देखिए 101 तलाके जुमे रात और जुम्मा रात नौ बचे क्योंके मैं ग्रीनू